जय हिंद दोस्तों, यह है 2022 की न्यू अपडेट Honda Hornet 2.0 का matte grey colour single channel ABS के साथ। इस बाइक में कंपनी ने क्या क्या बदलाव किए हैं, क्या क्या फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, माइलेज और Top Speed कितनी है, कीमत बढ़ने के बाद इस बाइक के डिटेल ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी मैं आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहना। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बाइक के फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पे आप इस बाइक का पूरा फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको इसका फ्रंट प्रोफाइल देखने को मिल जाता है। इसके मीटर कंसोल के ऊपर आपको यहाँ पे होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, काफी शानदार। यहाँ पे आपको हजार्ड लाइट स्विच के साथ एलईडी के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको फ्रंट में रजिस्ट्रेशन प्लेट लगाने की जगह देखने को मिल जाती है। स्प्लिट एलईडी हेडलैम्प सेटअप आपको देखने को मिलता है। ऊपर में आपको लो बीम और नीचे में हाई बीम देखने को मिल जाता है। काफी ब्राइट और काफी चौड़ी यहाँ पे आपको फ्रंट वाला मडगार्ड देखने को मिल जाता है। इस बाइक का सबसे अच्छा पार्ट है इसका फ्रंट वाला सस्पेंशन। गोल्डन कलर के USD upside down fork type के यहाँ पे आपको सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं, जिसके दोनों ओर कंपनी ने रिफ्लेक्टर प्रोवाइड करा है। इसकी अगर सेफ्टी की बात करें तो दोस्तों इस बाइक में आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है। 276 mm डायमीटर का यहाँ पे आपको फ्रंट वाला डिस्क देखने को मिलता है। 110 70 17 के यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं, 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। और दोस्तों इसके फ्रंट में आपको एमआरएफ कंपनी के टायर देखने को मिल जाते हैं। इसके अगर फ्यूल टैंक की बात करें तो यहाँ पे आप इसके फ्यूल टैंक काउल पे देख सकते हो, होंडा की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाती है क्रोम के फिनिश के साथ। नीचे में आपको कुछ ग्राफिक का वर्क देखने को मिल जाता है। साइड में आपको काफी बोल्ड लेटर में हॉर्नेट लिखा मिल जाता है। फुल फाइबर बॉडी के साथ इसका फ्यूल टैंक आता है। 12 लीटर की यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है, जो कि लॉन्ग डिस्टेंस के लिए काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों सेंटर में आपको मेट के फिनिश देखने को मिल जाते हैं, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी इन्हेंस कर रही है। और यहाँ पे आपको होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। आगे में आपको फ्यूल टैंक कैप देखने को मिल जाता है। आप ऊपर से इस बाइक के फ्यूल टैंक का लुक देख सकते हो, कुछ इस तरह का लुक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको की पॉइंट लगाने की जगह देखने को मिल जाती है। इसके अगर कंसोल की बात करें तो यहाँ पे आपको फुली डिजिटल टाइप के मीटर कंसोल देखने को मिल जाते हैं, जिसके नीचे साइड में आपको चेक इंजन की लाइट, गियर न्यूट्रल की लाइट, एबीएस की लाइट, हेडलाइट की वार्निंग और साइड स्टैंड की वार्निंग आपको देखने को मिल जाती है। और डिजिटली शो हो जाता है, RPM meter, speedometer, digital clock मिल जाती है और किलोमीटर की रीडिंग आपको देखने को मिल जाती है। फ्यूल गज आपको देखने को मिल जाता है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाता है और कंसोल के दोनों साइड में आपको टर्न इंडिकेटर की वार्निंग देखने को मिल जाती है। और नीचे में आपको मोड का बटन देखने को मिल जाता है, जिससे आप ट्रिप ए ट्रिप बी को सेट रीसेट कर सकते हो। इस बाइक में आपको रियल टाइम रेंज देखने को नहीं मिलता है। और इसके राइट हैंडल पे चले तो यहाँ पे आपको रेड कलर का इंजन किल स्विच, हजार लाइट का स्विच और नीचे में आपको सेल्फ स्टार्ट का स्विच देखने को मिल जाता है। इसकी दूसरी ओर चले तो यहाँ पे आपको पासिंग की, अपर डिपर, टर्न इंडिकेटर और नीचे में हॉर्न की स्विच देखने को मिल जाती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे इस बाइक के सीट कंफर्ट की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस बाइक में आपको स्प्लिट टाइप के सीट देखने को मिल जाते हैं। 790 mm की सीट हाइट आपको देखने को मिल जाती है। काफ़ी स्पोर्टी लुक इस बाइक का सीट आपको प्रोवाइड कर रही है। कुशनिंग काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है पिलियन और राइडर दोनों के लिए। मैट ब्लैक कलर के आपको काफ़ी शानदार स्प्लिट टाइप के ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाते हैं। सीट काउल पे आप देख सकते हो काफ़ी स्पोर्टी लुक इसका सीट काउल प्रोवाइड करा रहा है। यहाँ पे आपको 2.0 की बैजिंग देखने को मिल जाती है। कुछ कार्बन के फिनिश यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। इंजन पे आपको होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। फाइबर बॉडी का यहाँ पे आपको इंजन काउल देखने को मिल जाता है। 167 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। कैटलिटिक कन्वर्टर नीचे में आपको मिल जाता है। ब्रेक पैड यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इस बाइक में आपको मिलता है 184.4 सीसी का air cool four stroke single cylinder BS6 engine, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है सत्रह दशमलव दो छः पी एस का पचासी सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है सोलह दशमलव एक एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे। दोस्तों इस बाइक में आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाती है। Top speed आपको 130 किलोमीटर पर आवर का देखने को मिल जाता है। इसके अगर पीछे की ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो राइडर का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे आप इसका एग्जॉस्ट देख सकते हो, काफी शानदार लुक के साथ इसका एग्जॉस्ट देखने को आपको मिल जाता है। और दोस्तों अगर इसके रियर टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे आपको 140 70 17 के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं, 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। इसके रेयर में आपको एमआरएफ कंपनी के टायर देखने को मिल जाते हैं। 220 mm का यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इसके रेयर में आपको मोनोशॉक टाइप के एडजस्टेबल सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं इसके रेयर प्रोफाइल की ओर। तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो, काफी स्पोर्टी लुक में इसे डिजाइन किया है। एलईडी के यहाँ पे आपको एक शेप के टेल लाइट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। एलईडी के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर कंपनी ने प्रोवाइड कराया है, जो कि काफी अच्छा लुक दे रहा है। यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर कंपनी के द्वारा दिया गया है। रजिस्ट्रेशन प्लेट लगाने की जगह आपको देखने को मिल जाती है। इसकी अगर लेफ्ट साइड की प्रोफाइल की बात करें तो कुछ इस तरह का आपको इसका लेफ्ट साइड का प्रोफाइल पूरा देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड लगाने का जगह देखने को मिल जाता है, जो कि एक एसेसरीज का पार्ट है। सीट काउल के नीचे यहाँ पे आप देख सकते हो सीट लॉकर का यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ओपन चैन सेट की आपको कवरिंग देखने को मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ। और यहाँ पे आपको पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। इसके अगर आगे की ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो राइडर का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे फीचर्स आपको इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं। फाइव स्पीड गियर बॉक्स आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों बात करें इस बाइक के डायमेंशंस की तो व्हील बेस आपको 1355 mm का देखने को मिलता है। हाइट आपको दस सौ mm का मिलता है। विड्थ आपको 783 mm का देखने को मिल जाता है और लेंथ आपको 247 mm का देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों फाइनली बात करेंगे इस बाइक की प्राइसिंग की, तो इसकी एक Showroom कीमत है one lakh thirty six thousand two hundred sixty six rupees और इसकी ऑन रोड कीमत है one lakh sixty two thousand four hundred sixty rupees. ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दिया Krishna Motors Akharaghat road Muzaffarpur स्थित Showroom में। आप मुजफ्फरपुर से या आसपास के किसी भी सिटी से हो तो आप इस Showroom में विजिट कर सकते हो। दोस्तों आप लोग किसी भी सिटी से और इस बाइक की On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.